हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आप सभी का आज के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो हम लोग 7thclass का जो साइंस का एक्सपेरिमेंट है वो सारे एक्सपेरिमेंट हम लोग कवर कर रहे थे। तो अभी यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंट है और 20, 21 और 22 यहाँ पे इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। तो, अ, यहाँ पे हम लोग, अ, जो एक्सपेरिमेंट नंबर 20 है, 21 है और 22 है, बहुत अच्छे से उसको बहुत, अ, एक्सप्लेन करके उसको डिटेल में हम लोग समझेंगे कि एक्सपेरिमेंट क्या है, किस तरीके से आपको करना है, कि आपको उस एक्सपेरिमेंट को करते समय या फिर आप नेक्स्ट ईयर अगर आप अगले क्लास में जाते हो तो अगर आप कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हो तो आपको थोड़ा सा भी डर ना लगे। ओके, तो इस तरीके से हम लोग एक्सपेरिमेंट को समझेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको एक्सपेरिमेंट दिया है। ओके, तो यहाँ पे अगर आप देखते हो तो इसको हम क्या एक बार ये कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप चेक करो तो यहाँ पे आपको एक्सपेरिमेंट दिया है। ओके, उसके बाद यहाँ पे अगर आप चेक करते हो तो नीचे यहाँ पे आपको एपरेटस दिया है, प्रोसीजर दिया है। ओके, और यहाँ पे आपको एक कंप्लीट एक जो डायग्राम है वो यहाँ पे आपको दिया है कि किस तरीके से आपका जो सेटअप होगा वो होगा। ओके, यहाँ पे आपका एक कैंडल होगा, यहाँ से आपको क्या करना है, इसके पीछे से आपको देखना है। ओके, और यहाँ से अगर आप देखोगे तो यहाँ स्क्रीन के ऊपर आपको एक जो, अ, सर्कल है वो आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जो यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है वो लाइट रिफ्लेक्ट होके कहाँ आ रही है, इस पेपर के ऊपर आएगी। ओके, ओके, स्क्रीन के ऊपर आएगी और आपको इस तरीके से एक सर्कल आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओके, तो ये आप समझ गए होंगे। ओके, उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़े तो यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। जैसे यहाँ पे अगर हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं तो क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। यहाँ पे अगर आप क्वेश्चन को देखते हो कि, अ, which are the ray starting from the point source. Okay, तो कौन सा जो रे है वो स्टार्टिंग हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे आप देखो कि इसके अंदर आप डायग्राम के अंदर देखते हो तो ओ पी, ओके, और दूसरा है ओ क्यू। तो ये जो दो रे है वो क्या हो रहा है, starting from the point source. Where do this ray fall on the screen after touching the ball? Okay, this ray fall on the screen after touching the ball in the position of A B. Okay, तो ये सारी चीज़ें क्या है उसके अंदर आपको मेंशन करके दी गई है। Okay, which part remain unlit why, तो कौन सा ऐसा पार्ट है जो अनलिट रिमेन है। ओके, तो ये आपको यहाँ पे अगर आप देखोगे तो no ray reach the screen between the point A B. Okay, that part remain until, तो ये आपको समझ गया होगा। What is the shadow call, तो शेडो क्या होता है, एक एम्ब्रा होता है, ठीक है। शेडो मतलब, अ, किसी भी चीज़ की जो परछाई होती है उसको हम लोग शेडो बोलते हैं। ओके, तो ये आपको समझ गया होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। तो ये आपने देखा। उसके बाद अगर यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे अगर आप चेक करते हो तो यहाँ पे भी आपको complete shadow form by the extended source, तो एक्सटेंडेड सोर्स के हिसाब से जो शैडो यहाँ पे फॉर्म हो रहा है वो किस तरीके से दिख रहा है। एक्सटेंडेड सोर्स यानी यहाँ पे लाइट का यूज़ किया है, ओके, लाइट की मदद से यहाँ पे हम लोग ने क्या किया है, एक, जो हमारा पहले से जो हमारा सोर्स था उसकी वजह से हमें ये वाला मिला है, ओके। उसके बाद हमने एक और लाइट पास किया है तो इसकी वजह से हमें एक छोटा वाला मिला है, ओके। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे भी आप देखने को मिल सकती है, ओके। तो ये आपको समझ गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको देखे तो कुछ क्वेश्चन पूछे हैं। पहला क्वेश्चन है what is the extended source, the shadow after fall, umbra and the penumbra, okay. How is the shadow obtain from the extended source. तो एक्सटेंडेड सोर्स की मदद से जो शैडो है वो क्यों ऑब्टेन होता है वो आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद यहाँ पे जो थर्ड वाला क्वेश्चन है, थर्ड वाले क्वेश्चन में एक तरीके से आपको फिलिंग द ब्लैंक्स जैसा दिया है, आपको वो फिल करना है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप चेक करो तो दो क्वेश्चन दिए हैं जिनके आपको जो इन्फ्रेंस है वो आपको लिखने हैं, ओके। तो दोनों के जो आंसर है वहाँ पे आपको लिख के दिए गए हैं प्रॉपर तरीके से, ओके। उसके बाद नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट है मैग्नेटिक फील्ड। तो आपको पता है कि आपके पास अगर कोई भी अगर चुंबक होता है, कोई भी अगर आपके पास मैग्नेट है सपोज, ठीक है, ये यहाँ पे आप देख लीजिए एक मैग्नेट है, ओके। तो अगर मैग्नेट में एक साउथ पोल होता है, एक नॉर्थ पोल होता है, ये सभी को पता होगा, ठीक है। अगर आपके पास अगर आप चुंबक है, अगर आप चुंबक को देखोगे, अगर आप चुंबक को तोड़ दो, ठीक है, लेकिन अगर आप तोड़े हुए चुंबक को जहाँ से आप तोड़ते हो वो दोनों सिरों को आप वापस चिपकाओगे तो वो नहीं चिपकेंगे, वो एक दूसरे से क्या होंगे, रिपल होंगे। तो इसका मतलब क्या होता है कि वहाँ पे दोनों साइड पे या तो नॉर्थ पोल आ रहा है या तो साउथ पोल आ रहा है। तो एक ही साइड पे अगर दोनों साइड पे अगर सेम पोल आते हैं तो उनके बीच क्या होता है, रिपल्शन होता है। और दोनों अगर दो पोल्स क्या है एक दूसरे के अपोजिट है तो उन दोनों में क्या हो रहा है, अट्रैक्शन होता है, ओके। और इसके चारों बाजू क्या होता है, एक मैग्नेटिक फील्ड होता है जिसके आसपास आने पे, यहाँ पे आप चेक करो, यहाँ पे अगर आप आसपास किसी मेटल को लेके आते हो तो अपने आप क्या होगा, ये अट्रैक्ट होने लगेगा मैग्नेट की तरफ। इसी को हम लोग मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं, ओके। तो ये आपको समझ गया होगा। यहाँ पे आप कंप्लीट प्रोसीजर देख सकते हैं, ऑब्जर्वेशन देख सकते हैं, फिर कंप्लीट प्रोसीजर नंबर टू देख सकते हैं और उसका ऑब्जर्वेशन यहाँ पे दिया है। आपको प्रोसीजर वन का ऑब्जर्वेशन तो ऑलरेडी लिख के दिया है, लेकिन यहाँ पे अगर आप चेक करो तो प्रोसीजर टू का आपको ऑब्जर्वेशन यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है, ओके। तो यहाँ पे प्रोसीजर टू का जो ऑब्जर्वेशन है वो यहाँ पे आपको लिख के दिया है, ओके। उसके बाद यहाँ पे आप देखो कि इन्फ्रेंस दिया है, तो इन्फ्रेंस में भी यहाँ पे आपको एक और दो और तीन, okay. A what is the magnetic field, what are the magnetic line of the force, filling the blanks, ये तीन तरीके के क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। सबसे पहले तो what is the magnetic field क्या होता है ये आपको बताना है, और जो उसके चारों बाजू जो मैग्नेटिक लाइन आपको देखने के लिए मिल रही है किसी भी मैग्नेट के आजू बाजू, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वो फोर्स क्या है, ओके। उसके बाद फिलिंग द ब्लैंक्स दिया है जिसके आंसर को हमने ऑलरेडी यहाँ पे लिख के रखा है, ओके। तो ये आपको समझ गया होगा।
उसके बाद यहाँ पे write down the properties of the magnetic line of force. Okay, तो प्रॉपर्टीज लिखनी है मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स की, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप चेक करो तो टोटल यहाँ पे हमने, अ, सात प्रॉपर्टीज लिख के रखी है। It is the imaginary connecting line, it is always going from the north pole to the south pole of the bar magnet, it is the repel each other, they do not inter-, intersect to each other, magnetic line of force do not intersect each other, magnetic line of force repel each other, the magnetic line of force are in the state of tension line और स्ट्रेच स्प्रिंग। ओके, तो ये आपको बहुत अच्छे से समझ गया होगा कि यहाँ पे जो आंसर है वो प्रॉपर लिखा हुआ है। ओके, तो ये आपको समझ गया होगा। अभी अगर हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे अगर एक्सपेरिमेंट नंबर 22 की बात करें तो यहाँ पे भी, अ, P penetrating ability of the magnetic field. तो पेनिट्रेटिंग एबिलिटी यानी किस तरीके से अगर आप किसी चुंबक को अगर आप किसी खिल्ले के पास लेके जाते हो, धीरे-धीरे नज़दीक लेके जाते हो, तो वो धीरे-धीरे क्या होता है कि जो नील होता है वो अट्रैक्ट होने लगता है और उसी को हम लोग बोलते हैं ability of the ability of the magnetic field, यानी मैग्नेटिक फील्ड की एबिलिटी के कारण वो क्या होते हैं, चुंबक की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। ओके, तो ये आपको समझ गया होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको पूरा कंप्लीट डिस्क्रिप्शन दिया है। ऑब्जर्वेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रोसीजर 1 का ऑब्जर्वेशन यहाँ पे आपको दिया है। ओके, तो प्रोसीजर 1 का ऑब्जर्वेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं, प्रोसीजर 2 का ऑब्जर्वेशन यहाँ पे और प्रोसीजर 3 का ऑब्जर्वेशन यहाँ पे है। तो ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे तीनों का जो ऑब्जर्वेशन है वो ऑलरेडी यहाँ पे, अ, प्रोसीजर दिया है प्रोसीजर का, ठीक है। तो उसके हिसाब से ये सारे के सारे क्या है बिल्कुल करेक्ट है, आप इसको अपने जो बुक है उसमें आप लिख सकते हैं। ओके, उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़े तो आगे यहाँ पे आप देखते हो कि इन्फ्रेंस दिया है, तो इन्फ्रेंस में आपको क्या लिखना होता है, कंक्लूजन लिखना होता है, जो भी आप एक्सपेरिमेंट से आप समझते हो। ओके, उसी को हम लोग इन्फ्रेंस बोलते हैं। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे ये जो, अ, एक्सपेरिमेंट नंबर 20 से 22 तक का जो हम लोग ने कवर किया 7thclass का, वो यहाँ पे ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में न, हम लोग जितने भी एक्टिविटीज़ हैं वो सारे के सारे एक्टिविटी हम लोग 1 से लेकर 14 तक एक ही वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। ओके, तो आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया हो होगा। ओके, तो प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर लो और वीडियो को भी लाइक कर लो, ठीक है। और हमारा टेलीग्राम चैनल है उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम पे जाके। ओके, सेम आपको उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू सो मच बच्चे लोग, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।